Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class eight I C S C M L Aggarwal exercise 4.1 आपके सामने लेकर हाजिर हैं। स्टूडेंट, इस चैप्टर का नाम है क्यूब एंड क्यूब रूट्स। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जहाँ पे जिस कॉन्सेप्ट की ज़रूरत होगी वो मैं आपको बताता चलूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल दिया है which of the following numbers are not perfect cubes, give reason in support of your answer. कह रहा है इन चार नंबर में से कौन सा परफेक्ट क्यूब नहीं है, और अगर जो सा परफेक्ट क्यूब नहीं है उसमें आप रीज़न दीजिए कि क्यों नहीं है वो परफेक्ट क्यूब, उसको होना चाहिए। तो ऐसा इस क्वेश्चन में कुछ पूछ रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन। देखिए, कोई भी नंबर परफेक्ट क्यूब है या नहीं, कोई भी नंबर परफेक्ट क्यूब है या नहीं, ये हम उसका प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू एलसीएम निकाल के ही बता सकते हैं। क्या मैंने कहा? कोई भी नंबर परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं, ये हम उसका एलसीएम निकाल के ही बता सकते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू। ठीक है, चलिए निकाल लेते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू एलसीएम। 648 का निकालते हैं, बहुत आसान है। देखिए, 2 से रिड्यूस किया तो ये हो जाएगा 324, फिर 2 से रिड्यूस किया तो ये हो जाएगा 162, फिर 2 से रिड्यूस किया तो कितना हो जाएगा 81, फिर 2 से रिड्यूस, सॉरी 2 से नहीं जाएगा, इस बार 3 से जाएगा तो हो जाएगा 27, 3 से रिड्यूस किया तो हो जाएगा 9, 3 से रिड्यूस किया तो हो जाएगा 3, उसके बाद फिर 3 से रिड्यूस करेंगे तो हो जाएगा 1। ठीक है, देखिए किसी भी नंबर का परफेक्ट स्क्वायर कब बनेगा, यानी कोई भी नंबर परफेक्ट स्क्वायर कब बनेगा, जब हम उसका एलसीएम निकालें और एलसीएम में सेम गिनती का 3 का पेयर बने। सर आपने ये क्या कहा, एक बार फिर से रिपीट करेंगे? बिल्कुल करेंगे। कोई भी नंबर एक परफेक्ट क्यूब कब बनता है, जब हम उसका प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू एलसीएम निकालें। This is your prime factorization method, okay. और उसके जो एलसीएम निकला है उसमें 3 सेम गिनती का पेयर बनना चाहिए। जैसे यहाँ पे 2 का देखिए बन गया, 3 सेम गिनती है ना 2, तो उसका पेयर बन गया। 3 का देखिए एक पेयर बन गया, लेकिन आखिरी में एक 3 बचा रह गया। पेयर कंप्लीट बनना चाहिए, ठीक है, आखिरी में जो है बचना कोई नंबर नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे 3 बच गया है आखिरी में, देयरफॉर आपका जो 648 है वो एक परफेक्ट क्यूब नहीं होगा। ठीक है, मेरी बात समझ में आई या नहीं आई, अच्छे से बताइए। ठीक है, ठीक है ना। चलिए, तो आप यहाँ पे रीज़न क्या लिखेंगे, 648 is not a, is not a, is not a perfect cube. ये एक परफेक्ट क्यूब नहीं है। क्यों? बिकॉज, बिकॉज थ्री, अच्छा थ्री व्री मत लिखिए, because, because it does not, अरे डायरेक्ट ये लिखिए, because the pairing of, because the pairing of numbers doesn't occur in pair of 3। एक बार फिर से बताता हूँ, देखिए थोड़ा इंग्लिश लिख दिया है, समझाऊंगा। कह रहा है 648 एक परफेक्ट क्यूब नहीं है क्योंकि यहाँ पे जो पेयरिंग ऑफ नंबर हुई है वो 3 के पेयर में पूरे नंबर की पेयरिंग नहीं हो पाई है। यानी जो तीन तीन नंबर का हम पेयर बना रहे हैं उसमें सारे नंबर कवर नहीं हो पाए हैं, आखिरी में एक नंबर बच गया है, बस इतना सा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पार्ट करते हैं 729। वैसे 729 एक परफेक्ट क्यूब है, ठीक है, 9 का है, कर लेते हैं फिलहाल। 3 से रिड्यूस करेंगे 3 टू ज़ा, 3 फोर ज़ा, 3 थ्री ज़ा, फिर 3 से करेंगे तो हो जाएगा 81 बार में, फिर 3 से रिड्यूस किया तो 27 बार में, फिर 3 से करेंगे तो 9 बार में, फिर 3 से करेंगे तो 3 बार में, और फिर 3 से करेंगे तो 1 बार में। देखिए एक पेयर 3 का यहाँ पे बना, 3 गिनती का, एक 3 गिनती का पेयर यहाँ पे बना, 3 यहाँ से निकलेगा, 3 यहाँ से निकलेगा, कितना हो जाएगा 9। ठीक है, फिलहाल हमसे पूछ नहीं रहा है किस नंबर का है, लेकिन अगर पूछता कि 729 किस नंबर का परफेक्ट क्यूब है तो हम बता देते हैं 9 का है। ठीक है, फिलहाल यहाँ पे पूरी कंप्लीट पेयरिंग हो रही है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे yes, yes 729 is a, is a perfect cube. ये क्या है आपका, एक परफेक्ट क्यूब है। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात या नहीं आई, अच्छे से बताइए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अपना। इस क्वेश्चन का क्या दिया है, 8640। क्या दिया है, 8640। इसको भी निकाल लेते हैं, वैसे ये भी नहीं है, देख के नहीं लग रहा है, बाकी चेक कर लेंगे। हो जाएगा 4320, फिर 2 से रिड्यूस करेंगे तो हो जाएगा 2 वन सिक्स ज़ीरो, फिर टू से करेंगे तो हो जाएगा वन ज़ीरो एट ज़ीरो, फिर टू से करेंगे तो हो जाएगा फाइव फोर्टी, फिर टू से रिड्यूस करेंगे तो हो जाएगा टू सेवेंटी, ठीक है, फिर टू से रिड्यूस करेंगे तो हो जाएगा ये आपका वन थर्टी फाइव। सही कर रहा हूँ ना? देखिए बहुत आड़ा तिरछा भाग रहा हूँ, लेकिन इसको थोड़ा एडजस्ट करिएगा क्योंकि प्लेन पेपर पे मुझको मतलब इस तरीके से लिखने की आदत नहीं है ज़्यादा। देख लीजिए सही किया है या नहीं। हम्म, सही है मेरे ख्याल से अभी तक तो। ठीक है, थ्री से कर देंगे, थ्री फोर ज़ा थ्री फाइव ज़ा, फिर थ्री से करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका थ्री फिफ्टीन जा, फिर थ्री से करेंगे तो फाइव बार में, फाइव से करेंगे तो वन बार में। देखिए यहाँ पे तीन गिनती का पेयर बना, यहाँ पे पेयर बना, यहाँ पर भी पेयर बन गया, लेकिन आखिरी में एक फाइव छूट गया। ठीक है, तो यहाँ पे आप रीज़न क्या लिखेंगे, eight six four zero is not a is not a is not a perfect cube. ये एक परफेक्ट क्यूब नहीं है। रीज़न आप यही वाला कॉपी कर देंगे यहाँ पे। ठीक है, जगह नहीं है इस वजह से नहीं लिख रहा हूँ। ठीक है, चलिए एट थाउजेंड को भी आजमा लेते हैं, परफेक्ट क्यूब है या नहीं। टू से रिड्यूस करेंगे तो ये हो जाएगा फोर हंड्रेड, फिर टू से करेंगे तो ये हो जाएगा two hundred, sorry two hundred कह रहा हूँ, फोर थाउजेंड और टू थाउजेंड होगा। ठीक है, फिर टू से रिड्यूस करेंगे तो हो जाएगा वन थाउजेंड। ठीक है, अब डायरेक्ट इतनी माथा पच्ची नहीं करेंगे, डायरेक्ट टेन से करेंगे। ठीक है, टेन से करेंगे तो ये हो जाएगा हंड्रेड, टेन से करेंगे तो ये हो जाएगा टेन, टेन से करेंगे तो ये हो जाएगा वन बार में। ठीक है, टू से करते तो भी आ जाता, लेकिन भैया फिर खूब बड़ा जाता है। वैसे टू से करना ही बेहतर होता क्योंकि हम इसका प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू एलसीएम निकाल रहे हैं। और प्राइम फैक्टराइजेशन का मतलब ही यही है कि हर नंबर का जो फैक्टर होगा वो प्राइम होगा। ठीक है, लेकिन वैसे कर देंगे टेन से डायरेक्ट तो डिवाइड मतलब दिक्कत नहीं होगी आपको। ठीक है, समझ रहे हैं ना मेरी बात, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा जगह नहीं है और टाइम ज़्यादा जाता है, इस वजह से मैंने डायरेक्ट टेन से कर दिया। और मुझको पता भी था कि वन थाउजेंड है तो टेन से थ्री बार में चला जाएगा, यानी तीन का पेयर बन जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे टू का तीन गिनती में पेयर बन रहा है और टेन का भी तीन गिनती में या तीन नंबर में पेयर बन रहा है। तो क्योंकि यहाँ पे कोई नंबर लेफ्ट नहीं हुआ आखिरी में पेयरिंग बनाते वक्त, इस वजह से हम कहेंगे कि yes yes eight thousand, eight thousand is a, eight thousand is a perfect cube. Eight thousand क्या है आपका, एट थाउजेंड एक परफेक्ट क्यूब है। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात अच्छे से? चलिए आप इसका फटाक से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बाद मैं आपको इस एक्सरसाइज का नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करूंगा। जल्दी से ले लीजिए। चलिए देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है show that each of the following numbers is a perfect cube. कह रहा है आप शो करिए कि इसमें से जितने भी नंबर हैं सारे ही परफेक्ट क्यूब हैं, ठीक है। तो शो कर देंगे। शो करने का तरीका सेम है जैसे प्रीवियस क्वेश्चन में किया है, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू एलसीएम निकाला है, सारे ही नंबर की पेयरिंग होगी तीन, ठीक है, तीन गिनती में, आखिरी में एक भी नंबर बचना नहीं चाहिए। तो ये सारे ही नंबर क्या हो जाएंगे, परफेक्ट क्यूब हो जाएंगे, ठीक है। चलिए कर लेते हैं, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस यही है, थोड़े बड़े बड़े नंबर हैं तो मतलब एलसीएम ध्यान से निकालना पड़ेगा। वन सेवन टू एट क्या दिया है आपको, वन सेवन टू एट दिया हुआ है। क्या दिया है ज़रा देखिए, दिया है आपको वन सेवन टू एट। तो इसको निकाल लेंगे, बहुत आसान है। देखिए क्या आएगा, टू से करेंगे तो ये हो जाएगा टू एट ज़ा टू सिक्स ज़ा टू फोर ज़ा, ठीक है। फिर टू से करेंगे हो जाएगा फोर थ्री टू बार में, फिर टू से करेंगे तो ये हो जाएगा टू वन सिक्स बार में। वैसे देखिए मुझको पता है टू वन सिक्स सिक्स का क्यूब होता है, ठीक है, लेकिन वही है मतलब डायरेक्ट नहीं करना है। प्रीवियस क्वेश्चन में मैंने एक जगह कर दिए थे क्योंकि जगह कम थी, लेकिन यहाँ पे नहीं करना है, ठीक है। टू से ही करिए हो जाएगा one zero eight fifty four twenty seven, ठीक है। थ्री से रिड्यूस किया नाइन बार में, थ्री से किया थ्री बार में, थ्री से किया वन बार में। देखिए एक पेयर यहाँ पे बना तीन गिनती का, एक पेयर यहाँ पे बना तीन गिनती का। अच्छा तीनों गिनती सेम होनी चाहिए, ठीक है। फिर एक पेयर यहाँ पे बना तीन गिनती का। पेयरिंग पूरी कंप्लीट हो रही है तो वन सेवन टू एट क्या होगा, एक परफेक्ट स्क्वायर होगा, यहाँ पे हमने शो कर दिया, ठीक है। समझ में आया? तो यहाँ पे लिख दीजिए यस, ठीक है, सिर्फ यस लिखेंगे। Yes one seven two eight is a perfect, लिख लीजिए one seven two eight is a, is a, is a perfect cube. ये क्या है आपका, एक परफेक्ट क्यूब होगा, ठीक है। चलिए फाइव एट थ्री टू को भी कर लेते हैं, कितना हो जाएगा टू नाइन वन सिक्स, फिर टू से करेंगे कितना हो जाएगा वन फोर फाइव एट, ठीक है। फिर टू से करेंगे कितना हो जाएगा सेवन ट्वेंटी नाइन, फिर थ्री से कर देंगे कितना हो जाएगा टू फोर थ्री, फिर थ्री से करेंगे कितना हो जाएगा एट्टी वन, उसके बाद फिर थ्री से करेंगे कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री से करेंगे कितना हो जाएगा नाइन बार में, थ्री से करेंगे थ्री बार में, थ्री से करेंगे वन बार में। एक पेयर यहाँ बना तीन गिनती का, एक पेयर यहाँ बना तीन गिनती का, एक पेयर यहाँ बना। पूरा कंप्लीट पेयरिंग हो रही है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे yes five eight three two is a perfect cube, yes five eight three two is a perfect cube. ठीक है स्टूडेंट, समझ में आया अच्छे से? चलिए थर्ड पार्ट करते हैं। क्या दिया है? One three eight two four, two से रिड्यूस करिए, कितना हो जाएगा? सिक्स बार में जाएगा, फिर नाइन बार में जाएगा, वन बार में जाएगा, टू बार में जाएगा। उसके बाद फिर टू से रिड्यूस करेंगे, ठीक है, ये थोड़ा बड़ा जाने वाला है, समझिएगा। थ्री बार में जाएगा, फोर बार में जाएगा, फाइव बार में जाएगा, सिक्स बार में जाएगा, ठीक है। फिर टू से रिड्यूस करेंगे, कितना जाएगा? वन बार में जाएगा, सेवन बार में जाएगा, टू बार में जाएगा, एट बार में जाएगा। अब देखिए one seven two eight match कर गया ना, यानी जब वन सेवन टू एट के बाद जितना भी हम वो करेंगे वो पूरा इसी का कॉपी रहेगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। तो कर लेंगे अब, चाहे तो उठा के यहाँ से डायरेक्ट कॉपी कर दीजिए, मैं तो कॉपी कर रहा हूँ। देखिए एट सिक्स फोर था, फिर फोर थ्री टू था, फिर टू से किया दो सौ सोलह था, फिर टू से किया कितना था एक सौ आठ था, फिर टू से किया कितना था फिफ्टी फोर था, फिर टू से किया कितना था ट्वेंटी सेवन था, फिर थ्री से किया नाइन था, थ्री से किया थ्री था और थ्री से किया वन था। एक पेयर यहाँ बना तीन गिनती का, एक पेयर यहाँ बना, एक पेयर यहाँ बना, एक पेयर यहाँ बना। कोई भी पेयरिंग देखिए लेफ्ट तो नहीं हुई है ना, यानी सारे ही नंबर तीन तीन के पेयर बन रहे हैं। तो आप लिखेंगे yes one eight one three eight two four is a is a perfect cube. ये क्या है आपका, एक परफेक्ट क्यूब है, ठीक है स्टूडेंट। चलिए नेक्स्ट पार्ट करते हैं अपना। थ्री फाइव नाइन थ्री सेवन, इसका भी एलसीएम निकाल लेंगे, three five nine three seven. अच्छा पहली बात देखेंगे ये रिड्यूस कैसे हो रहा है, ठीक है, ये मुझे बहुत थोड़ा अजीब नंबर लग रहा है, देख लेंगे। पाँच तीन आठ, आठ नौ सत्रह, सत्रह तीन बीस, बीस और सात सत्ताईस, ठीक है। सारे डिजिट को जोड़ने पे ट्वेंटी सेवन आ रहा है और ट्वेंटी सेवन जो है थ्री के टेबल में आता है, यानी कि three five nine three seven भी थ्री के टेबल में आएगा। ये ट्रिक आपको पता थी इससे पहले या नहीं, पहले ये बताइए। नहीं पता थी तो सुन लीजिए मेरी बात। किसी भी नंबर की डिविजिबिलिटी अगर थ्री से चेक करना हो तो हम क्या करते हैं, उस नंबर में जितने भी डिजिट हैं, डिजिट मौजूद हैं, सबको जोड़ लेते हैं। जोड़ने पे अगर कोई ऐसा नंबर आ रहा है जो तीन से डिविजिबल है तो ये वाला नंबर भी तीन से डिविजिबल होगा, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है। समझ में आई मेरी बात? चलिए नेक्स्ट करते हैं अपना, ठीक है। थ्री से रिड्यूस करेंगे, जोड़ने में सत्ताईस आ रहा था, सत्ताईस तीन के टेबल में आता है, तो ये नंबर भी क्या होगा, थ्री से रिड्यूस होगा। वन बार में गया, वन बार में गया, टू और नाइन, नाइन बार में गया, टू और थ्री, सेवन बार में गया, टू और सेवन, नाइन बार में गया, नौ नौ अट्ठारह, सात और दो यहाँ पे हो जाएगा वन वन सेवन नाइन, अट्ठारह नौ सत्ताईस, यानी ये भी जाएगा। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, ठीक है, टू और सेवन, फिर थ्री नाइन ज़ा, फिर थ्री थ्री ज़ा, फिर थ्री से काटेंगे तो हो जाएगा वन थ्री थ्री वन। अच्छा, ये वन थ्री थ्री वन बहुत अजीब नंबर है, ठीक है, मुझे तो पता है, लेकिन ये वन थ्री थ्री वन आपको घुमा सकता है, मैं बता देता हूँ। One three three one eleven का क्यूब है, ठीक है, इलेवन से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा वन ट्वेंटी वन, फिर इलेवन से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा इलेवन, इलेवन से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा वन। तीन नंबर की पेयरिंग यहाँ पे हुई, तीन नंबर की पेयरिंग यहाँ पे हुई, ठीक है। आंसर कितना आएगा, यानी ये परफेक्ट क्यूब है, शो हो गया, आंसर तभी पूछा ही नहीं है। तो yes, three five nine three seven is a, is a, is a perfect cube. ये क्या है आपका, एक परफेक्ट क्यूब होगा। ओके स्टूडेंट, स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले लें, वरना इसके बाद मैं आपको इसका नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ। जल्दी से ले लीजिए। चलिए अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इस एक्सरसाइज का, ठीक है। देखिए ये भी आसान है, देखने में टफ लग रहा है इस एक्सरसाइज में, लेकिन है सभी आसान तकरीबन तकरीबन, ठीक है। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है find the smallest number by which each of the following number must be multiplied to obtain a perfect cube. बहुत आसान है। देखिए कह रहा है सबसे छोटा नंबर बताइए जिसको अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं 243 से तो जो रिजल्टेंट होगा वो एक परफेक्ट क्यूब बनेगा। यानी सबसे छोटा नंबर बताइए जो 243 से मल्टीप्लाई होने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो एक परफेक्ट क्यूब होगा, ठीक है। देखिए बहुत आसान है, तरीका भी सेम है। पहले हम 243 का क्या करेंगे, साइड में एलसीएम निकालेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू निकाल लेते हैं। थ्री से रिड्यूस करेंगे 81 बार में, थ्री से फिर किया 27 बार में, थ्री से रिड्यूस किया नाइन बार में, थ्री से रिड्यूस किया थ्री बार में, थ्री से रिड्यूस किया वन बार में, ठीक है। अच्छा, इसके बाद देखिए तीन पेयर यहाँ पे बना, नीचे टू थ्री मौजूद है। अगर एक थ्री और होता, मेरी बात समझिएगा, अगर एक थ्री और होता तो यहाँ पे भी पेयरिंग हो जाती और जो आपका नंबर होता वो क्या होता, वो होता आपका एक परफेक्ट क्यूब, ठीक है। यानी एक तीन की और ज़रूरत है, तो अगर एक तीन की ज़रूरत है तो हम ये कह सकते हैं अगर हम 243 को 3 से मल्टीप्लाई कर दें तो जो रिजल्टेंट होगा वो क्या हो जाएगा, एक परफेक्ट क्यूब हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे three is the number by which, by which 243 multiply मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाइड लिख लीजिए, third form, multiplied in order, in order to become 3 is the number by which 243 multiplied in order to become perfect cube, in order to become perfect cube. ठीक है, समझ में आई मेरी बात या नहीं आई? इतनी सी बात बताइए। ठीक है, यानी सीधा सीधा है कि यहाँ पे दो तीन मौजूद है, अगर एक तीन और होता तो हमारा काम बन जाता, यानी आपका जो नंबर होता वो क्या होता है, एक परफेक्ट क्यूब होता। तो उस थ्री को हम मल्टीप्लाई कहाँ करेंगे, जाहिर सी बात है अपनी मर्जी से यहाँ तो लिख नहीं देंगे, तो यानी 243 में 3 अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो जो आंसर आएगा वो एक परफेक्ट क्यूब होगा। ठीक है, सीधा सीधा कहने का मतलब ये था। ठीक है, चलिए अब सभी में हम ऐसे करेंगे, निकाल लीजिए 3072 का भी वो कितना जाएगा, जाएगा 1536, फिर 2 से रिड्यूस करेंगे तो कितना हो जाएगा 768, यही होगा ना, 768, 7 बार में 14, हाँ ठीक है यही आएगा। 2 से रिड्यूस करेंगे तो हो जाएगा 3 बार में 6, 8 बार में और 4 बार में। फिर 3 से रिड्यूस करेंगे, 2 से रिड्यूस करेंगे क्या हो जाएगा 192, फिर 2 से रिड्यूस करेंगे क्या हो जाएगा 96, फिर 2 से रिड्यूस करेंगे क्या हो जाएगा 48, 24, 12, 6, 3 और 1। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक गिनती का पेयर बना, यहाँ पे एक पेयर बना, यहाँ पे एक पेयर बना। ठीक है, समझिएगा कहाँ कहाँ पे पेयर बना, ज़रा देखिए। यहाँ पे एक तीन गिनती का पेयर बना, यहाँ पे बना, यहाँ पे बना। आखिरी में बच क्या गया आपका, आखिरी में आपका क्या बच गया, ज़रा इस बात को समझिए। आखिरी में आपका 2 बचा है और 3 बचा है। क्या बचा है, 2 बचा है और 3 बचा है, 2 बचा है और 3 बचा है। यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे बच्चे बहुत गलती करेंगे, मेरी बात समझिएगा। यानी अगर नीचे 2 3 होने चाहिए थे और 2 2 होने चाहिए थे, तब आपका काम बनता। मेरी बात फिर से समझिए, ऊपर जो पेयर बन गए उनकी बात नहीं करते हैं। क्या बचा है आखिरी में, 2 और 3 बचा है। 2 और 3 को या तो आप मल्टीप्लाई कर लीजिए डायरेक्ट, 6 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 6। यहाँ पे एक 6 है और दो 6 की कमी है, यानी 6 इंटू सिक्स की कमी है, सिक्स इंटू सिक्स का मतलब क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स की कमी है, यानी आप जो ये इनिशियल आपका है थ्री ज़ीरो सेवन टू, इसमें अगर आप थर्टी सिक्स मल्टीप्लाई करेंगे तभी आपका एक परफेक्ट क्यूब बनेगा, अदरवाइज नहीं बनेगा। फिर से बता देता हूँ, देखिए जिनकी पेयरिंग हो गई उनकी बात नहीं करते हैं। आखिरी में बचा क्या है, टू और थ्री बचा है, क्योंकि अलग-अलग नंबर है तो इसको हमने मल्टीप्लाई कर लिया आपस में। टू और थ्री मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, सिक्स बचेगा। टू और थ्री मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, सिक्स आएगा। एक सिक्स मौजूद है, दो सिक्स की कमी है। दो सिक्स का मतलब क्या है, सिक्स और सिक्स, यानी सिक्स इंटू सिक्स की कमी है। सिक्स इंटू सिक्स होता कितना है, थर्टी सिक्स होता है। यानी अगर हम थ्री ज़ीरो सेवन टू को थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जो रिजल्टेंट आएगा वो एक परफेक्ट क्यूब होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे thirty six is the number by which, by which three zero seven two multiplied या शुड बी मल्टीप्लाइड, ठीक है, इंग्लिश थोड़ा कमज़ोर है मेरी, समझिएगा। यहाँ पे होना चाहिए should be multiplied in, in order to become, in order to become perfect cube. ठीक है स्टूडेंट, चलिए उस तरीके इसको भी सॉल्व कर लेंगे। Double one nine seven nine, double one nine seven nine एक परफेक्ट क्यूब तो नहीं है वैसे, लेकिन थ्री से रिड्यूस हो रहा है। ठीक है, सबको जोड़ेंगे वही ट्वेंटी सेवन आएगा। ठीक है, शायद ऐसा क्वेश्चन हमने पहले भी किया था ऐसा कुछ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू में किया था, याद नहीं है फिलहाल, छोड़िए। थ्री से रिड्यूस हो रहा है, थ्री थ्री जा थ्री सेवन जा, सॉरी सॉरी थ्री सेवन जा नहीं, थ्री नाइन जा, थ्री नाइन जा और थ्री थ्री जा, फिर थ्री से रिड्यूस करेंगे कितना हो जाएगा, वन थ्री थ्री वन। ठीक है, one three three one eleven का क्यूब होता है, वन ट्वेंटी वन बार में जाएगा, फिर इलेवन बार में जाएगा और ये फिर इलेवन बार में चला जाएगा। यहाँ पे एक पेयर बना, यहाँ पे पेयर नहीं बना। यानी अगर एक तीन और होता, मेरी बात समझिएगा, एक तीन और होता, एक तीन और होता तो आपका काम बन जाता। यानी तीन वो नंबर है, तीन ऐसा नंबर है जिसको अगर हम one one nine seven nine से मल्टीप्लाई कर दें तो जो रिजल्टेंट मिलेगा हमको मल्टीप्लाई करने के बाद वो एक परफेक्ट क्यूब होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे, ठीक है, पूरा स्टेटमेंट कॉपी कर लेंगे। थ्री इज़ द नंबर, यहाँ पे लिख, यहाँ ठीक है, मैं लिख नहीं रहा हूँ, टाइम ज़ाया होगा, कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे आप लिख लीजिएगा three is the number by which one one nine seven nine multiplied in order to become perfect cube. ठीक है, चलिए ये वाला करते हैं। ठीक है, यही स्टेटमेंट कॉपी करना है बस, बस यहाँ पे थ्री ज़ीरो सेवन टू की जगह one one nine seven nine लिख दीजिएगा। इसको कर लेंगे one nine six five two, टू से रिड्यूस करिए, कितना हो जाएगा ज़रा बताइए तो। ये हो जाएगा नाइन बार में एट, एट्टीन सॉरी, वन और सिक्स, एट बार में, टू बार में, सिक्स बार में, फोर नाइन वन थ्री। अब देखिए किससे जाएगा, फोर नाइन वन थ्री ने तो फंसा दिया भैया। फोर नाइन वन थ्री भी मेरे ख्याल से ये किसी जो है कोई एक मतलब कोई अजीब नंबर का मुझको ये लग रहा है। देखिए वो अजीब नंबर है कौन सा ज़रा बताइए, ये तो मुझे भी नहीं आता, मेरे ख्याल से सेवनटीन का है, क्योंकि ये चेक करना पड़ेगा इसको। वैसे ये सेवनटीन का ही है। जी हाँ, ठीक है। I am sorry मैं मल्टीप्लाई करने लग गया था, आपको बताया नहीं। फोर नाइन वन थ्री जो है वो आपका सेवनटीन का ही क्यूब होता है, ठीक है। ये आएगा वन एट्टी नाइन बार में, उसके बाद ये जाएगा सेवनटीन बार में, ठीक है। तो इस तरीके के नंबर आपको फंसा सकते हैं, ठीक है। देखिए समझिएगा, सेवनटीन का एक पेयर बना, टू और टू यहाँ पे मौजूद है, यानी अगर एक टू और होता तो आपका टू का भी तीन का पेयर बन जाता। यानी वो नंबर कौन सा होगा जिसको अगर हम one nine six five two से मल्टीप्लाई करें in order to become a perfect cube, वो नंबर होगा आपका टू। तो यहाँ पे स्टेटमेंट आप क्या लिखेंगे, two is the number by which one nine six five two, यहाँ पे लिखिएगा should be multiplied in order to become perfect cube. ठीक है स्टूडेंट, समझ में आया मेरी बात? चलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बाद मैं आपको इस एक्सरसाइज का नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ, जल्दी से ले लीजिए। ओके, चलिए अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इसके बाद इस एक्सरसाइज का नेक्स्ट पोर्शन कह लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह लीजिए, दोनों बात सेम है। कहता है find the smallest number by which each of the following numbers must be divided in order to become a perfect cube. Previous question में कहा था मस्ट बी मल्टीप्लाई, इसमें कह रहा है मस्ट बी डिवाइडेड, तो ये भी मैं बता देता हूँ, तरीका सेम रहेगा, यानी आपको एलसीएम ही निकालना है हर क्वेश्चन की शुरुआत में प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू ही। ठीक है, चलिए कर लेते हैं।
वन फाइव थ्री सिक्स को आप एलसीएम निकालेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू। टू से डिवाइड किया सेवन बार में जाएगा, सिक्स बार में जाएगा, उसके बाद ये एट बार में चला गया। फिर टू से डिवाइड किया कितनी बार में जाएगा, थ्री बार में गया, एट बार में गया, और ये फोर बार में गया। फिर टू से रिड्यूस किया कितना गया, वन नाइन टू बार में गया। फिर टू से रिड्यूस किया कितनी बार में गया, नाइन्टी सिक्स बार में गया। टू से रिड्यूस किया कितनी बार में गया, ये फोर्टी एट बार में गया। टू से रिड्यूस किया ट्वेंटी फोर बार में गया। टू से किया ट्वेल्व बार में गया। टू से किया सिक्स बार में गया। टू से गया थ्री बार में गया और ये थ्री से किया वन बार में गया। ठीक है, देखिए पेयर कहाँ बन रहा है, तीन गिनती का यहाँ बना, तीन गिनती का यहाँ बना, तीन गिनती का यहाँ बना। अगर यहाँ पे ये तीन ना होता, अगर यहाँ पे ये तीन ना होता तो हमारा नंबर क्या बन जाता, एक परफेक्ट क्यूब बन जाता। क्यों बन जाता सर? क्योंकि ऊपर के नंबर की पेयरिंग आराम से हो रही है। ठीक है, अगर ये हमारा तीन ना होता तो ये नंबर क्या बन जाता हमारा, एक परफेक्ट क्यूब बन जाता। ठीक है, तो यानी अगर हम वन फाइव थ्री सिक्स को थ्री से डिवाइड कर दें तो जो हमारा रिजल्टेंट आएगा वो एक परफेक्ट क्यूब होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, थ्री। ठीक है, एक स्टेटमेंट लिख दे रहा हूँ, उसके बाद लिख लीजिएगा। Three is the number by which, by which one five three six should be, should be divided, should be divided in order to become a perfect cube, in order to become a perfect cube. ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात या नहीं आई? ओके, चलिए अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्या दिया हुआ है ज़रा देखिए, वन ज़ीरो नाइन एट फाइव, इसको भी देख लेते हैं थोड़ा। देखिए one zero nine eight five, five से रिड्यूस करेंगे कितना हो जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फोर और एट, नाइन बार में जाएगा, नाइन बार में जाएगा कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव, थ्री और फाइव सेवन बार में जाएगा। आंसर कितना आया टू वन नाइन सेवन। ठीक है, इसको थोड़ा समझिएगा, ओवर राइटिंग हो गई है, टू वन नाइन सेवन लिखा है। ठीक है, अब देखिए जो आपका टू वन नाइन सेवन है, अगेन देख के थोड़ा अजीब लग रहा है। ठीक है, देख लीजिए थ्री से रिड्यूस हो रहा है या नहीं, नाइन सिक्स सिक्सटीन, सिक्सटीन और थ्री नाइनटीन, जी नहीं रिड्यूस नहीं होगा ये। अगेन ये थोड़ा अजीब लग रहा है। ठीक है, तो अगेन जो है ये आपका, अगेन जो है ये आपका कोई ना कोई प्राइम नंबर का ही परफेक्ट क्यूब होगा। ठीक है, अब ये किसका होगा ये थोड़ा देखना पड़ेगा। ठीक है, किसका हो सकता है ज़रा देखते हैं।
थर्टीन का है, ठीक है, ये थर्टीन का है। देखिए इसका कोई तरीका नहीं, आपको अंदाजे से ही निकालना है। अंदाज़ा भी मैं आपको बता देता हूँ, प्रीवियस दो क्वेश्चन में नहीं बताया था, वो बस समझ लीजिए मैंने रटवा दी, लेकिन मैं यहाँ पे अंदाज़ा भी बताऊँगा। अच्छा ठीक है, अंदाज़ा क्या है ज़रा देखिए, thirteen into thirteen into thirteen, ये आप मल्टीप्लाई करने में तो बहुत टाइम लगेगा, मैं जानता हूँ, कैलकुलेटर भी नहीं होगा आपके पास, लेकिन इसका यूनिट डिजिट तो आप पता लगा सकते हो। यूनिट डिजिट क्या आएगा? अच्छा यूनिट डिजिट कैसे पता चलेगा ज़रा देखिए, थर्टीन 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 तीन बार लिखा है आपस में, और सभी के, और सभी के यूनिट प्लेस पे थ्री मौजूद है। थर्टीन तीन बार लिखा है और सभी के यूनिट प्लेस पे तीन मौजूद हैं, तो three into three into three तो कर सकते हैं, कितना आएगा? ट्वेंटी सेवन आएगा। ट्वेंटी सेवन में आखिरी में क्या दिया है? ट्वेंटी सेवन के यानी यूनिट प्लेस पे क्या मौजूद है? सेवन मौजूद है, तो थर्टीन के भी क्यूब के यूनिट प्लेस में सेवन ही आएगा। ठीक है, नहीं समझ में आया तो देखिए मैं लिख के बता देता हूँ। थर्टीन को तीन बार लिखेंगे, तरीका बता रहा हूँ, ठीक है, thirteen into thirteen into thirteen, तीनों थर्टीन के यूनिट प्लेस पे देखिए थ्री मौजूद है, three into three into three क्या हो जाएगा? ट्वेंटी सेवन आएगा। ट्वेंटी सेवन के यूनिट प्लेस पे क्या मौजूद है? सेवन मौजूद है, तो थर्टीन का जो क्यूब होगा उसके यूनिट प्लेस पे भी क्या मौजूद होगा? सेवन ही मौजूद होगा, और यहाँ पे सेवन मौजूद है, तो आप इस तरीके से अंदाज़ा लगाएंगे कि, कि ये थर्टीन का हो सकता है। ठीक है, समझ में आया? चलिए थर्टीन से करेंगे जाएगा वन सिक्सटी नाइन बार में, ये जाएगा थर्टीन बार में, और ये जाएगा फिर वन बार में। ठीक है, अच्छा thirteen into thirteen into thirteen twenty seven के बराबर नहीं है, ठीक है, इसको कुछ ऐसे कर दीजिए। ठीक है, ये मैंने आपको तरीका बताया सिर्फ। अच्छा यहाँ पे थर्टीन का तो एक पेयर बन रहा है, ज़रा देखिए थर्टीन का तो एक पेयर बन रहा है, ऊपर बचा क्या है? फाइव बचा है, यानी अगर यहाँ पे ये फाइव मौजूद ना होता तो हमारा ये नंबर क्या होता है? एक परफेक्ट क्यूब होता। और फाइव को हटा कैसे सकते हैं? One zero nine eight five को फाइव से डिवाइड करेंगे तो आपका जो रिजल्टेंट आएगा वो एक परफेक्ट क्यूब होगा। तो यहाँ पे आप लिखेंगे दैट नंबर इज़ फाइव। यहाँ पे क्या लिखेंगे पूरा स्टेटमेंट में, यहाँ पे लिखा हुआ है पूरा स्टेटमेंट, आप उसी को कॉपी कर देंगे। Five is the number by which one zero nine eight five should be divided in order to become a perfect cube. ठीक है, समझ में आई मेरी बात या नहीं आई? अच्छे से बताइए। ओके चलिए नेक्स्ट पार्ट करते हैं अपना। क्या दिया है? टू एट सिक्स सेवन टू। क्या दिया है? Two eight six seven two.
टू से रिड्यूस किया कितना आया? One four three three six. फिर टू से रिड्यूस करेंगे कितना आएगा? Seven seven one six eight. फिर टू से रिड्यूस करेंगे कितना आएगा? Three five eight four. फिर टू से रिड्यूस करेंगे कितना आएगा? One seven nine two. फिर टू से रिड्यूस करेंगे कितना आएगा? Eight nine six. फिर टू से रिड्यूस करेंगे कितना आएगा? Four four eight. फिर टू से रिड्यूस करेंगे कितना आएगा? Two two four. फिर टू से रिड्यूस करेंगे कितना आएगा? One one two. फिर टू से रिड्यूस करेंगे फिफ्टी सिक्स आएगा। टू से रिड्यूस किया ट्वेंटी एट आया। टू से रिड्यूस किया, ठीक है, तो बड़ा लंबा जा रहा है भैया। टू से रिड्यूस किया सेवन आएगा, फिर सेवन से रिड्यूस कर देंगे तो वन आएगा। यहाँ पे देखिए एक तीन का पेयर बना, यहाँ पे तीन का पेयर बना, यहाँ पर तीन का पेयर बना, यहाँ पर भी तीन का पेयर बना, लेकिन आखिरी में सेवन बच गया। यानी अगर ये सेवन ना होता तो आपका जो नंबर होता वो क्या हो जाता, एक परफेक्ट क्यूब हो जाता है। इस सेवन के ना होने का मतलब क्या है कि two eight six seven two को हम सेवन से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे आप लिखेंगे सेवन, यानी लिख देंगे seven is the number by which two eight six seven two should be divided in order to become a perfect cube. ठीक है, चलिए अपना नेक्स्ट क्वेश्चन भी कर लेते हैं। क्या दिया है, one three seven one eight. कर लीजिए टू से डिवाइड, कितना आएगा ज़रा बताइए। टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन और एट, एट बार में गया सिक्सटीन, वन और वन, एक मिनट, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन और एट, वन और सॉरी सेवन, एट बार में गया, ठीक है, एट सिक्सटीन हो जाएगा, वन और वन फाइव बार में जाएगा, फिर वन और एट नाइन बार में जाएगा। Six eight five nine, ये अगेन मुझको किसी एक प्राइम नंबर का ही क्यूब लग रहा है। अभी किसका होगा थोड़ा थोड़ा सोचना पड़ेगा इसके लिए। पहले देखता हूँ थ्री से रिड्यूस हो रहा है या नहीं। आठ छः चौदह, चौदह पाँच उन्नीस, उन्नीस जी नहीं है। अगेन ये किसी एक परफेक्ट उसका क्यूब है। अब ये किसका है, आखिरी में नाइन आ रहा है, आखिरी में क्या आ रहा है, ये नाइन आ रहा है, तो ये किसका हो सकता है।
ये स्टूडेंट 19 का Cube root है, सॉरी Cube root कह रहा हूँ, 19 का क्यूब है, ठीक है। 19 को रिड्यूस करेंगे तो आएगा 361, फिर 19 से करेंगे तो आ जाएगा 19, वन बार हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या बचेगा देखिए, 3 बचेगा। क्या बचेगा ये, यानी 19 का तो पेयर बन गया, ऊपर क्या बचा है, 2 बचा है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब तो यही हुआ ना कि अगर ये 2 ना होता तो हमारा जो रिजल्टेंट आता यानी जो नंबर होता वो क्या होता, एक परफेक्ट क्यूब होता। अच्छा, 2 ना आने का मतलब क्या है, 2 ना आने का मतलब क्या है, यानी यहाँ पे ये 2 मौजूद नहीं होना चाहिए। इसका मतलब तो यही है ना कि जो आपका ये क्वेश्चन में दिया हुआ है 13718, इसको अगर हम 2 से डिवाइड कर दें तो 13718 एक परफेक्ट क्यूब हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लिखेंगे 2, उसके बाद ये वाले स्टेटमेंट कॉपी कर देंगे। 2 is the number by which 13718 should be divided in order to become a perfect cube. Okay student, चलिए स्टूडेंट, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.